हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही किसी भी म्यूजिक ट्रैक के ऊपर गाना कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास एक मोबाइल एंड्रॉयड ऐप्स है और इस एप्लीकेशन का नाम है audio evolution. जी हाँ दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम है audio evolution. इसको आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं डायरेक्ट। और इसके ऊपर मैंने एक पिछले पार्ट में बताया था, इसके कुछ बेसिक जानकारी के बारे में मैंने आपको बताया था। और ये मेरा दूसरा पार्ट है। इस वीडियो में मैं आपको इस पर रिकॉर्डिंग करना बताऊंगा ट्रैक के ऊपर। दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके कहा था कि मेरे पास कंप्यूटर नहीं है, तो कोई मोबाइल वाला ऐसा एंड्रॉयड ऐप्स बताइए जिस हम ट्रैक के ऊपर अपना गाना रिकॉर्ड कर सकें। तो आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं audio evolution. इसकी मदद से आप ट्रैक के ऊपर गाना रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसमें आप अपना इफेक्ट भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप एक बिगनर हैं, अगर आप अभी सीख रहे हैं, तो आप इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं और किसी भी कवर सॉन्ग के ट्रैक के ऊपर आप गाना रिकॉर्ड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। आप हेडफोन लगा करके इसमें आप अपना गाना रिकॉर्ड कीजिएगा, बहुत ही अच्छा vocal आपका रिकॉर्ड होता है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे हम आपको बताते हैं कि इस पर आप अपना ट्रैक के ऊपर गाने की रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो यहाँ पे जब इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देखेंगे सबसे ऊपर प्रोजेक्ट का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो प्रोजेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको एक नया प्रोजेक्ट बना लेना है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे कि मैं डाल रहा हूँ फर्स्ट प्रोजेक्ट, ठीक है, फर्स्ट प्रोजेक्ट सॉन्ग डन कर देना है। फिर यहाँ पे आपको ओके कर देना, तो आपका यहाँ पे जो आपका प्रोजेक्ट हुआ यहाँ पे बन जाएगा, ये सेव हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको करना क्या होगा, एक ऑडियो ट्रैक लेना होगा। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे मोर के ऊपर आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको टेम्पो सेट कर देना है, किस मतलब किस टेम्पो का आपको यहाँ पे ट्रैक लेना है। तो मेरे पास जो ट्रैक पड़ा हुआ है वो अस्सी टेम्पो के ऊपर है, तो यहाँ पे अस्सी बी पी एम सेट कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे। और फिर यहाँ पे आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, बस केवल आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में प्रोजेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको आ जाना है import audio and MIDI file के ऊपर आपको क्लिक करना है। और जो भी आपका ट्रैक होगा यहाँ पे आप ट्रैक को इनपुट कर दें, यहाँ पे इंपोर्ट कर देंगे। ठीक है, उसके बाद में फाइल के ऊपर आपको क्लिक कर देना, जो दूसरे वाली फाइल दिख रही है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, कुछ इस तरह का आपका दिख जाएगा। अब यहाँ पे आपको जिस ट्रैक के ऊपर आप रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं, यानी कि आपको एक मोनो का ट्रैक बनाना है, तो यहाँ पे प्लस का आइकन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में ऐड ऑडियो ट्रैक के ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे ओके कर देना है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम इस ट्रैक को सुना देते हैं आपको। तो सुन लीजिए, सिर्फ इस ट्रैक को आप सुन लीजिए, फिर मैं बताऊंगा कि इसके ऊपर आप रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं।
तो यहाँ पे मैंने तो आपको थोड़ा सा ट्रैक यहाँ पे सुनाया हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं इसको जूम आउट भी कर सकते हैं, जूम इन भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे ग्रिड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जिस तरह से आपके क्यूबेस फाइव में होता है, वन बार होता है, टू बार होता है, बीट होता है, यहाँ पे चाहे तो यहाँ पे रख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। बीट यहाँ पे आपका आ जाएगा और चाहे रखना चाहे तो रख सकते हैं, वरना यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, इसको नहीं भी रख सकते हैं। अब यहाँ पे करना क्या है, रिकॉर्डिंग करने के लिए सबसे पहले हम रिकॉर्ड करते हैं इसको, फिर मैं आपको बताता हूँ कि इफेक्ट इसमें हम किस तरह से लगाएंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, इसका वॉल्यूम, ट्रैक का वॉल्यूम जितना आप कम रखना चाहते हैं यहाँ पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे कम कर दीजिएगा, ठीक है, जितना बाद में आप बढ़ा भी सकते हैं। और आपका जो रिकॉर्ड करेंगे उसका यहाँ पे वॉल्यूम फुल है। अब यहाँ पे आपको करना क्या होगा, आप ट्रैक यहाँ पे देख सकते हैं रिकॉर्डिंग का एक बटन है, सबसे पहले इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में जो दूसरा रिकॉर्डिंग का बटन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट हो जाएगा। फिर जहाँ से आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं अपने वोकल को, यहाँ से आप आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, दोनों पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको रिकॉर्ड करना बता देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, ये मेरा स्क्रीन रिकॉर्ड चल रहा है, तो शायद यहाँ पे आपको आवाज़ यहाँ पे मेरी सुनाई न दे, ठीक है।
तो दोनों रिकॉर्डिंग के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जो भी आप रिकॉर्ड करेंगे आपका वोकल यहाँ पे क्लियर रिकॉर्ड होता हुआ नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपके पास माइक या फिर ऑडियो इंटरफेस नहीं है तो आपके पास हेडफोन होगा, आप उस हेडफोन का यूज कर सकते हैं और आप अपने ट्रैक के ऊपर गाने को रिकॉर्ड यहाँ पे बहुत आसानी से कर सकते हैं। आपका वोकल यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से रिकॉर्ड हो जाएगा।
तो दोस्तों आपकी रिकॉर्डिंग यहाँ पे हो चुकी है, तो इस तरह से आप गाने को रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे जो फालतू का पार्ट आपका आ रहा है यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आपको रिमूव करना है। तो रिमूव करने के लिए यहाँ पे करना क्या होगा, जो आप रिकॉर्ड किए हैं उस ट्रैक के ऊपर आपको यहाँ पे रिकॉर्डिंग के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जब जो आपका ट्रैक है यहाँ पे क्लिक करेंगे, स्प्लिट सबसे ऊपर देख सकते हैं, इसको यहाँ पे लाना है। फिर यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है स्प्लिट के ऊपर, तो यहाँ पे आपका कट हो जाएगा, रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपका रिमूव हो चुका है। तो इसके बेसिक टूल्स के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे उस वीडियो को देखकर इसकी बेसिक जानकारी आप ले सकते हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्रैक पे देख सकते हैं, इफ़ेक्ट डालना है तो एफेक्ट्स ग्रिड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं, क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ बॉक्स दिख जाएंगे। तो यहाँ पे इन लिख के आ रहा है इनपुट, तो यहाँ पे आपको एम्प्टी बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं ए एम पी मिल जाएगा, यहाँ पे बहुत सारे आपको प्रेशर मिल जाएंगे, जिसे कंप्रेसर है। तो आपका जो रेटियो है यहाँ पे देख सकते हैं, रेटियो को आपको थोड़ा सा डाउन करना है, बाकी इसका जो थ्रेशोल्ड है, आउटपुट गेन है, बिल्कुल आपको उतना ही रखना है। फिर यहाँ पे आएंगे, आपको यहाँ पे देख सकते हैं मिल जाता है, बहुत सारा यहाँ पे मिल जाता है। नॉइज़ गेट है, अगर आपके वोकल में नॉइज़ आती है तो इससे आप कम कर सकते हैं सुन के, ठीक है। तो सुन के आप कर लीजिएगा। यहाँ पे यहाँ पे प्रेसेट भी सेव कर सकते हैं, सबसे ऊपर प्रेसेट सेव करने का ऑप्शन है। आप यहाँ डिले के ऊपर क्लिक करेंगे तो डुअल डिले है, सिंगल डिले है, तो सिंगल डिले का यूज करेंगे। मिक्स यहाँ पे देख सकते हैं आपको कम ही रखना है, ठीक है, ज़्यादा मिक्स मत रखिएगा क्योंकि आप मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहे हैं, इतना अच्छा रिकॉर्ड होता नहीं है। फिर भी इक्यू के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको पैरामेट्रिक मिल जाएगा, इक्यू देख सकते हैं। इसको आपको जो सेंटर फ्रिक्वेंसी है, सेंटर फ्रिक्वेंसी इसको आपको थोड़ा सा कम ही रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है। बाकी इसका जो गेन लेवल है आपको जीरो ही डीबी रखना है, ठीक है, ज़्यादा यहाँ पे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में यहाँ पे आप दूसरा इफेक्ट भी यहाँ लगा सकते हैं, खाली बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे मॉड्यूलेशन यहाँ पे देख सकते हैं। तो रिवर्ब हम यूज करके यहाँ पे बताएंगे, वोकल टोन है, रिवर्ब के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसका जो रूम साइज है आपको डाउन कर देना है, ज़्यादा करेंगे तो रिवर्ब ज़्यादा आ जाएगा, वेट इसका कम कर देना है, लेवल उतना ही रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इफेक्ट लगा के आपको बता दिया हूँ। तो यहाँ पे अगर आप इस पर और भी कुछ करना चाहते हैं, एडिटिंग इसकी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। यहाँ पे जैसे कोरस लगाना है, ठीक है, जैसे कोरस लगाना है तो आपको न्यू ट्रैक यहाँ पे बना लेना है। आप यहाँ पे एक नया रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। और यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे कोरस बनाना है तो नया ट्रैक यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे मैंने नया ट्रैक आपको लेकर के यहाँ पे बता दिया हूँ, ट्रैक थ्री है, इस पर भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं या किसी से रिकॉर्ड करवा सकते हैं। मान लीजिए मेल फीमेल दोनों गा रहे हैं तो दोनों से रिकॉर्डिंग करवा सकते हैं। अब इसको सेव करना है, प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आएंगे तो सबसे नीचे आएंगे, मिक्स डाउन प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करना है, फिर ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। तो सेव करने के लिए जो भी आपका गाना होगा, यहाँ पे गाने का आपको नाम यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ माई सॉन्ग, माई सॉन्ग के ऊपर क्लिक करेंगे। अब इसका जो फाइल टाइप यहाँ पे देख सकते हैं, वेव में सेव करना चाहते हैं, एम पी थ्री में, तो एम पी थ्री आपको सेट करना है। फिर यहाँ पे एक्सपोर्ट कहाँ पे करना चाहते हैं तो आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है, ओके कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो ऑडियो सॉन्ग है एक्सपोर्ट हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पे मैं आपको और बता दूं दोस्तों, अगर आप बिगनर हैं तो इसका आप यूज कर सकते हैं। इससे आप बीट टू बीट मैच करके आप गाने की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं किसी भी ट्रैक के ऊपर, इससे आप ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। लेकिन अगर आप मतलब कि अगर आप माइक लेते हैं, हेडफोन लेते हैं, कंप्यूटर लेते हैं और क्यूबेस फाइव ख़रीदते हैं तो इससे आपका ज़्यादा खर्चा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप सीख जाएँ बेसिक जानकारी जब आप सीख जाएँ, उस पर गाना बीट पे रिकॉर्डिंग करना सीख जाएँ, तब आप अपना जो है एक कंप्यूटर खरीद लीजिएगा, ऑडियो इंटरफेस खरीद लीजिएगा, क्यूबेस फाइव पर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन के ऊपर बहुत सारे ऑप्शन हैं। यहाँ पे अगर आप नया म्यूजिक कंपोज करना चाहते हैं तो एड मिडी इंस्ट्रूमेंट ट्रैक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे प्लगइन सेलेक्ट कर देना है बी एस टी, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे इसकी मदद से आप नया म्यूजिक खुद का यहाँ पे म्यूजिक आप कंपोज भी कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं नया म्यूजिक आप कंपोज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब इसको अगर हम हटा दें, यहाँ पे दूसरा ट्रैक ले रहे हैं एड ड्रम पैटर्न ट्रैक। अगर आप कोई बीट बनाना है, ट्रैक बनाना है, ब्रेक पैटर्न बनाना है, तो इसकी मदद से आप बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे आपको ओके के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे बीट बना सकते हैं। तो बीट कैसे बनाएंगे, नया म्यूजिक कैसे कंपोज करेंगे, हम नेक्स्ट वीडियो में इसकी जानकारी आप लोगों को ज़रूर देखें। तो अगर आप हमारे सभी वीडियो देखना चाहते हैं, ट्रैक बनाना मोबाइल ऐप से इस एप्लीकेशन की मदद से नया ट्रैक बनाना, नया म्यूजिक कंपोज करना, फिर म्यूजिक ट्रैक बना कर बनाने के बाद में उसके ऊपर रिकॉर्डिंग करना, इफेक्ट लगाना, अगर आप चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊँ तो कमेंट करिए, वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।